Welcome to my channel. दोस्तों मैं हूं संकेत कुमार विश्वास और स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं लेके आया हूं Bpsc मुख्य परीक्षा में पूछे हुए प्रश्नों का जो हम लोगों का सीरीज चल रहा है उसका ये सातवां प्रश्न है। ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये काफ़ी बार रिपीट होने वाले प्रश्नों की संख्या में से ये एक प्रश्न है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है ये मुख्य परीक्षा में। और दोस्तों अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और उस बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। दोस्तों मेरे चैनल पे आने पे आपको ये फ़ायदा होगा कि यहाँ पे Bpsc के प्रीलिम्स में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अड़तीसवीं से लेकर चौंसठवीं तक के सॉल्यूशन आपको विस्तार में मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और फिर वो पूरा होने के बाद मैंने यहाँ पे मेंस का स्टार्ट किया, जो कि चौंसठवीं मेंस को ध्यान में रखते हुए मैंने ये सीरीज स्टार्ट किया है। दोस्तों यहाँ पे आपको मेरे चैनल पे रोजाना दो वीडियो मिलता है, जो कि एक दिन में दो वीडियो, ये Bpsc मुख्य परीक्षा का दो वीडियो यानी कि दो प्रश्न काफ़ी है। आप उसे अच्छी तरह से पढ़िए, तैयार कीजिए, ऐसा तैयार कीजिए कि कल के भरोसे ना रहें। दो प्रश्न, एक सुबह एक शाम, वो काफ़ी है एक दिन के लिए। तो दोस्तों ये प्रश्न है, या सातवां प्रश्न स्क्रीन के ऊपर जो आपको दिख रहा है कि Bihar के विभाजन, सॉरी बंगाल के विभाजन ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम की दिशा को किस प्रकार प्रभावित किया था, ये प्रश्न है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस प्रश्न को। इसका आंसर इस प्रकार से लिखा जा सकता है। देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि ये प्रश्न का जो आंसर है मैंने शॉर्ट में लिखा है, ये अपने अनुसार आप शब्दों की सीमा को इसका बढ़ा सकते हैं। आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस किस तरह से इसको बना के लिखा जा सकता है। तो दोस्तों इसका आंसर इस प्रकार से लिखा जा सकता है। पहले प्रश्न पढ़ रहे हैं, बंगाल के विभाजन ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम की दिशा को किस प्रकार प्रभावित किया। तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर इस प्रकार से लिखा जा सकता है कि ब्रिटिश सरकार के अनुसार 1905 में बंगाल का विभाजन प्रशासनिक सुविधा की दृष्टि में किया गया था, मगर बंग भंग की मूलभूत उद्देश्य बंगाल में विकसित एक सशक्त हो रहे राष्ट्रीय आंदोलन को कमजोर करना था तथा संप्रदायवाद को प्रोत्साहन देना था। फलतः बंगाल विभाजन के विरुद्ध तीव्र प्रतिक्रिया हुई, जिसने स्वतंत्रता संग्राम की दिशा और दशा को भी प्रभावित किया। भारतीय राष्ट्रवादियों ने बंग भंग को एक प्रशासनिक कार्यवाही न मानकर भारतीय राष्ट्रवाद के लिए चुनौती माना। 7 अगस्त 1905 को बंग भंग विरोधी आंदोलन आरंभ हो गया। धारणा प्रदर्शन तथा जनसभाएं बड़े पैमाने पर आयोजित किए गए। शीघ्र ही इस आंदोलन का विस्तार देश के कई हिस्सों में हो गया। महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब, मध्य भारत, दक्षिण भारत तथा दिल्ली, मुल्तान, कांगड़ा इस आंदोलन का मुख्य केंद्र था। इस प्रकार इस आंदोलन ने अखिल भारतीय स्वरूप एवं राष्ट्रीय स्वरूप ग्रहण कर लिया और स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्रीय दायरे का विस्तार पूरे भारत में हो गया।
इस आंदोलन के मुख्य रणनीति के अंतर्गत स्वदेशी एवं बहिष्कार पर बल दिया गया। स्वदेशी ने आत्मशक्ति एवं आत्मनिर्भरता को प्रोत्साहित किया, वहीं बहिष्कार ने ब्रिटिश शासन की नींव को कमजोर किया, आगे किया और आगे जो है यही स्वदेशी और बहिष्कार स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख अस्त्र बन गए। इस आंदोलन ने स्वतंत्रता संग्राम के सामाजिक आधार को भी विस्तृत किया। यह पहला अवसर था जब महिलाओं, छात्रों, मजदूरों, किसानों सहित जनसाधारण ने आंदोलन में खुलकर और सक्रिय रूप से भाग लिया। यद्यपि इस आंदोलन में मुसलमानों की भागीदारी अपेक्षाकृत कम रही, लेकिन अब्दुल रसूल, लियाकत हुसैन जैसे लोकप्रिय मुसलमान नेताओं की आंदोलन में सक्रियता से भविष्य में राष्ट्रीय आंदोलन में मुस्लिम की भागीदारी की संभावनाओं को सुनिश्चित किया। इस आंदोलन के दौरान विकसित जुझारू मानसिकता एवं बाद में उभरी आंदोलन के दिशाहीनता ने आतंकवादी विचारधारा को प्रोत्साहित किया। इसी दौरान कई कई आतंकवादी संगठन अस्तित्व में आए। मुजफ्फरपुर बम कांड, मैंने मुजफ्फरपुर बम कांड आतंकवादी रणनीति का ही परिणति था। मैंने आपको मुजफ्फरपुर बम कांड के बारे में बताया था कि मुजफ्फरपुर बम कांड में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी शामिल थे। वहाँ के मुजफ्फरपुर के जो जज थे किंग्सफोर्ड, उन्हीं की हत्या का प्रयास किया गया था, लेकिन किंग्सफोर्ड बच गया था और फिर प्रफुल्ल चाकी ये इससे डर गए थे, काफ़ी डर गए थे, उन्होंने जहर खा के आत्महत्या कर लिया, लेकिन खुदीराम बोस को फांसी दे दिया गया। तो ये भी आतंकवादी जो रणनीति का ही परिणत था। इस आंदोलन ने सांस्कृतिक गतिविधियों, साहित्य, संगीत कला, स्वदेशी शिक्षण संस्थाओं तथा स्वदेशी उद्योग की स्थापना को भी प्रोत्साहित किया। इस आंदोलन का एक निराशाजनक पक्ष यह रहा कि इस दौरान उग्रवादियों द्वारा अपनाए गए कार्यक्रमों जैसे कि गणपति पूजा, शिवाजी महोत्सव, काली पूजा, गंगा स्नान आदि एवं ब्रिटिश सरकार की रणनीतियों के कारण संप्रदायवाद का विकास हुआ। भविष्य में स्वतंत्रता संग्राम को कमजोर बनाने के लिए अंग्रेजी संप्रदायवाद का इस्तेमाल किया गया, जिसकी चरम परिणति भारत विभाजन के रूप में सामने आई। तो ये जो यहाँ पे है गणपति पूजा, शिवाजी महोत्सव, काली पूजा एवं स्नान आदि, गंगा स्नान आदि, तो यहाँ पे जो मुसलमानों की भागीदारिता सहभागिता जो कम हुई थी इस आंदोलन में, इसी वजह से कम हुए थे, क्योंकि यहाँ पे इस आंदोलन में गणपति पूजा जैसे महोत्सव किया गया, शिवाजी महोत्सव, ये सारे चीज़ें किया गया था। तो उन्होंने, मुसलमानों ने समझा कि ये हिंदू का आंदोलन है, इससे हम लोगों को हट के रहना चाहिए। ये था यहाँ पे बात को आप समझिए, अपने अनुसार आप इसको बड़ा करके और भी लिख सकते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन छोटा था तो मैंने इतने कम शब्दों में इसको सम्मिलित किया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। अगला वीडियो आएगा शाम को छः बजे के बाद।